Hello guys, welcome back to our channel. तो BA Study पर आपका फिर से स्वागत है। तो जैसा कि आप जानते हैं, हम यहाँ पर BA के सभी सब्जेक्ट के Syllabus को कंप्लीट करा रहे हैं। Syllabus को हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, अब बारी है उसको पूरा करने की। तो मैं आ चुका हूं आपके लिए भूगोल का इकाई वन लेकर, जो कि हमारा आज की वीडियो में पार्ट थर्ड होने वाला है। पार्ट वन और पार्ट टू हमने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दी है, जिसने वो नहीं देखी तो वो हमारे चैनल पर विजिट कर कर देख सकता है। पार्ट वन में हमने समझा कि इकाई वन के अंदर हमको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। तो इकाई एक के अंदर हमको भौतिक भूगोल के बारे में जानना है, है ना, इसकी स्थिति को समझना है, इसके व्यवहार को समझना है, ठीक है। पार्ट वन में हमने भौतिक भूगोल को समझा। सबसे पहले तो भौतिक भूगोल पढ़ेंगे तो सबसे पहले इसके बारे में जानना जरूरी है, तो पार्ट वन में इसको समझा। पार्ट टू में हमने इसकी कुछ शाखाएं होती हैं, इसकी कुछ शाखाएं होती हैं, उन दो शाखा को हमने डिस्कस किया हमारे पार्ट टू में। पार्ट थर्ड में हम अगली दो शाखा को कंप्लीट करने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं। जिसने पार्ट वन टू नहीं देखा है तो वो चैनल पर विजिट कर कर देख सकते हैं, जब भी आपको अच्छे से समझ आने वाला है, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो में हम जलवायु विज्ञान शास्त्र और हमारे जैव भूगोल के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो कि हमारी भौतिक भूगोल की शाखाएं हैं, ठीक है। तो जानते हैं हमारे जलवायु विज्ञान शास्त्र होता क्या है। देखो नाम से ही पता चल रहा है, जलवायु विज्ञान शास्त्र यानी जलवायु के बारे में अध्ययन करना है हमारे जलवायु विज्ञान शास्त्र के अंतर्गत आता है। अब देखियो, वायुमंडलीय घटक और विशेषता से संबंधित विज्ञान को मौसम विज्ञान और जलवायु विज्ञान कहा जाता है। यानी कि इसमें हम वायुमंडलीय घटक के बारे में अध्ययन करते हैं, जो कि हमारे वायुमंडल में मौजूद घटक है उनके बारे में पढ़ते हैं हम। इसको हम मौसम विज्ञान भी बोलते हैं और जलवायु विज्ञान भी बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर हम मौसम के बारे में अध्ययन करते हैं और हमारी जो जलवायु प्रेजेंट है, जलवायु उपस्थित है, उसके बारे में अध्ययन करते हैं, ठीक है। देखिए, व्यवस्थित और क्षेत्रीय मौसम और जलवायु स्थिति का अध्ययन करता है, यानी कि किसी भी क्षेत्र को हम पहले चुन लेते हैं, इस क्षेत्र के बारे में हम, हमको अध्ययन करना है, फिर उस क्षेत्र की हम मौसम के बारे में अध्ययन करते हैं और उसकी जलवायु को समझते हैं। यही होता है हमारा जलवायु विज्ञान शास्त्र। इसके अंदर हमारा मौसम और जलवायु दोनों चीज रहती है। अब कुछ लोगों को ये लगता है कि जलवायु और मौसम एक ही चीज है, लेकिन ये अलग-अलग चीज है। आइए देखते हैं कैसे अलग है। किसी भी समय किसी विशेष स्थान की कुल वायु मंडलीय स्थितियों के बारे में जानना तो हमारा मौसम कहलाता है। यानी मौसम हमारा ऐसी प्रक्रिया है, हाँ, ऐसी चीज है जो हमारा रोज की रोज चेंज होता रहता है, ठीक है। इसके अंदर हम तापमान को देखते हैं, हवा को देखते हैं। सबसे पहले हमारे वायुमंडलीय घटक को समझते हैं, ठीक है। यानी कि किसी भी समय, किसी भी समय देखते हैं हम किसी भी क्षेत्र का वायुमंडलीय घटक या वायुमंडलीय स्थिति के बारे में जानते हैं। जैसे कि तापमान, किसी स्थिति का तापमान देखते हैं, हवा की नमी देखते हैं, है ना, ये सारी चीजें देखते हैं हम मौसम के अंदर, जो कि रेगुलर बेसिस पर परिवर्तित होती रहती है, रेगुलर चेंज होती रहती है। तो इसलिए मौसम के बारे में जब भी बात करें तो ये हमारा हाँ, रोज की रोज बदलती रहती है, ठीक है।
यही बात करें हम जलवायु की तो वो देखिए, दीर्घकालीन परिप्रेक्ष्य के किसी क्षेत्र की समग्र मौसम की स्थिति, यानी जो जलवायु होती है वो एक लंबे समय के लिए होती है, एक लंबे समय में उसका मौसम कैसा है उसके बारे में बताती है हमारी जलवायु। जैसे कि अगर हम अमेरिका की बात करें तो वहाँ का, वहाँ की जो जलवायु रहती है वो ठंडी रहती है, यानी कि अगर हम लंबे समय तक देखें तो वहाँ पर मौसम कैसा रहता है, ठंडा रहता है लंबे समय पे अगर बात करें तो। जब बात लंबे समय की हो तो जलवायु बोलते हैं मौसम हमारा जो रेगुलर बेसिस पे हो, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी कुछ शाखाएं भी होती है। जो हमारा जलवायु विज्ञान शास्त्र है इसकी कुछ शाखाएं हैं, आइए वो देखते हैं। सबसे पहली शाखा है हमारी भौतिक जलवायु विज्ञान। भौतिक जलवायु विज्ञान में हम एक रीजन को डिसाइड करते हैं और ऊपर ऊपर से हम स्टडी करते हैं, यानी ऊपर ऊपर से अध्ययन करते हैं हमारी जलवायु की, ठीक है, ऊपर ऊपर से। इसके अंदर हम किसी स्थिति को मापते नहीं है, सिंपल वे में क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं जलवायु की। फिर हमारी दूसरी आती है क्षेत्रीय जलवायु विज्ञान। नाम से ही पता चल रहा है, इसमें सबसे पहले हम क्षेत्र डिसाइड करते हैं, क्षेत्र चुनते हैं और फिर वहां की हम क्या करते हैं, जलवायु का विज्ञान शास्त्र देखते हैं, यानी जलवायु कैसी है वहां पर वो अध्ययन करते हैं। इसमें हमारी तीन चीजें हैं, एक मैक्रो, मैसो और माइक्रो। मैक्रो में हम बड़ा क्षेत्र लेते हैं और फिर अध्ययन करते हैं, यही मैसो में हम मीडियम क्षेत्र लेते हैं और फिर अध्ययन करते हैं। और बात करें माइक्रो की तो हम छोटा सा क्षेत्र लेते हैं और फिर वहां की जलवायु की, हाँ, जलवायु का अध्ययन करते हैं। फिर हमारा होता है अनुप्रयुक्त विज्ञान। इसमें कुछ हमारे सिद्धांत होते हैं, उन सिद्धांतों की मदद से हम अध्ययन करते हैं तो वो हमारा अनुप्रयुक्त विज्ञान कहलाता है। अब बात करते हैं जैव भूगोल, ठीक है। तो जैव भूगोल क्या होता है वो देखते हैं। हाँ, आपने जैव मंडल तो पढ़ा ही होगा। जैव मंडल होता क्या है, जहां पर हमारा स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल ये सारे उपस्थित हो एक ही जगह पर, उसको हम जैव मंडल बोलते हैं। तो जब हम जैव मंडल के अध्ययन करते हैं तो उसी को जैव, हमारा जैव भूगोल कहलाता है। अब देखो, जैव मंडल के अध्ययन को जैव भूगोल कहा जाता है, यानी कि जब हम जैव मंडल के बारे में अध्ययन करते हैं यही हमारा जैव भूगोल कहलाता है, जिसमें भौतिक पर्यावरण है ना, मिट्टी, जानवर, पौधे शामिल होते हैं, यानी कि इन सब की स्टडी, इन सब के बारे में अध्ययन करते हैं हम जैव भूगोल के अंदर। हमारे पर्यावरण के, भौतिक पर्यावरण के अध्ययन करते हैं, मिट्टी के बारे में जानते हैं, जानवर के बारे में जानते हैं, पौधे के बारे में जानते हैं कि कौन सा पौधा, कौन से वनस्पति कहाँ पर उपस्थित है, ये सारा अध्ययन करते हैं, ठीक है। इसके भी कुछ शाखाएं हैं जो कि हमारी एक पादप भूगोल और एक पशु भूगोल। पादप भूगोल में हम हमारे पौधों के बारे में जानते हैं, यानी कि कौन से पौधे, वनस्पति किस किस स्थान पर उपस्थित है, किस तरीके से उपस्थित है, ये सारी बातें। पशु भूगोल में हम जानवरों के बारे में जानते हैं कि ये जानवर कहाँ कहाँ पर उपस्थित है, किस तरीके से होता है, है ना, ये सारी बातें हम पशु भूगोल के अंदर करते हैं। तो ये था हमारा पार्ट थर्ड। उम्मीद करता हूँ समझ आया होगा। अगर आपको कुछ भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you so much.